नमस्कार बच्चों, हम फिफ्थ के चैप्टर स्टार्ट कर रखा है। फिफ्थ चैप्टर की टू एक्सरसाइज कंप्लीट कर लिए हैं। आज हम फिफ्थ चैप्टर की थर्ड एक्सरसाइज करते हैं। इसमें हमें क्या निकालना है? इनवर्स निकालना है। इनवर्स निकालना हमने सीख लिया था, लेकिन ये दूसरे मेथड से, एलिमेंट्री रो मेथड से हमें क्या करना है? इनवर्स निकालना है। यहाँ हम समझते हैं कैसे होगा। एलिमेंट्री रो यानी कि एलिमेंट्री ऑपरेशन हमने लगाना सीखा था। क्या होता है? R one, R one plus R two plus ऐसे, या फिर कॉलम पे लगा सकते थे हम C one, C one plus minus C two, कुछ इस तरह से कोई भी ऑपरेशन लगा सकते थे। लेकिन यहाँ पे उसने खुद एक कंडीशन लगाई है। वो कंडीशन क्या है? रो के द्वारा ही आपको क्या करना है, ऑपरेशन अप्लाई करने हैं। सिर्फ रो के होने चाहिए और इसका इनवर्स निकालना है। कैसे होगा थोड़ा सा यहाँ से देखना। क्या करेंगे हम, इनवर्स कैसे निकालेंगे? हमें पता है ये एक मैट्रिक्स दे रखी है, इसको हम ए मैट्रिक्स मान सकते हैं, मान सकते हैं। ए मैट्रिक्स को मैं A is equal to A लिख सकता हूँ या नहीं लिख सकता? लिख सकते हैं ना, क्योंकि A into A is equal to A, कोई भी वैल्यू अपने आप के क्या होती है, इक्वल। अगर मैं इसको आइडेंटिटी से मल्टीप्लाई कर दूं तो क्या इसमें कोई अंतर आएगा? नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि किसी वैल्यू को आइडेंटिटी से मल्टीप्लाई करने से भी क्या रहता है, वही आंसर रहता है। तो यानी कि ये कंडीशन लेके चलूंगा मैं, हर क्वेश्चन में यही कंडीशन लगेगी। जो भी मैट्रिक्स होगी हम क्या करेंगे, उसको ए मानेंगे और क्या करेंगे, A is equal to identity of A मान लेंगे। अब कैसे करना होगा आपको, ये जो मैट्रिक्स है लेफ्ट हैंड साइड और right hand side, left hand side में तो हमें ए है उसकी तो वैल्यू रखनी है और राइट हैंड साइड में आइडेंटिटी की वैल्यू रखनी है। ए को हम क्या रखेंगे, ए ही रखेंगे। लास्ट में हमारे पास ए इनवर्स आ जाएगा। दूसरी बात, हम यहाँ लिखते हैं ए, तो मैं लेफ्ट हैंड साइड में तो मैट्रिक्स लिखता हूँ सिक्स वन इलेवन टू, और राइट हैंड साइड में आइडेंटिटी मैट्रिक्स की वैल्यू लिखता हूँ। तो कितने, ये टू क्रॉस टू की है तो इधर भी कितने की आएगी, टू क्रॉस टू की आएगी। और यहाँ पे ए को ए रखूंगा, क्योंकि अगर मैं ए की वैल्यू रख दूंगा तो फिर हम कंडीशन फाइंड आउट नहीं कर पाएंगे। तो मैंने यहाँ तक कर दिया, ये बात क्लियर हुई। अब हम ऑपरेशन लगाएंगे और वो भी कौन से लगाएंगे, सिर्फ रो के। अब मैं थोड़ा सा आपको बताता हूँ कैसे करना है आपको। हमें पता है ये टू क्रॉस टू की है, ठीक है। टू क्रॉस टू में एलिमेंट क्या होगा, A one one, A one two, ए टू वन और ए टू टू, ये एलिमेंट होंगे। सबसे पहला टारगेट हमारा क्या होगा, ए वन वन को वन बनाना। यहाँ पे ये जो कंडीशन है इसको वन बनाना होगा हमें, ठीक है, चाहे किसी भी ऑपरेशन से करना हो, और रो ऑपरेशन रहेगा रो का, क्योंकि उसने खुद कहा है। उसके बाद हमारा क्या टारगेट होगा, इसको जीरो बनाना, यानी कि इसको जीरो बनाना ए टू वन को। फिर हमारे पास क्या होगा, ए टू टू को वन बनाना, इसको वन बनाना, इसको जीरो बनाना, और फिर ये वन बनने के बाद इसको जीरो बनाना, ठीक है। यानी कि सीधी सी बात है, टू क्रॉस टू में हो या थ्री क्रॉस थ्री में, जैसे मैं यहाँ थ्री क्रॉस थ्री के बारे में बताता हूँ तो A one one, A one two और A two, A one three, ठीक है, A two one, A two two, A two three, फिर A three one, A three two और ए थ्री थ्री। अब थ्री क्रॉस थ्री में भी हम इसको अप्लाई करते हैं। थ्री क्रॉस थ्री में इसको अप्लाई करेंगे तो कैसे, फिर से वही कंडीशन, क्या करेंगे हम, रो को फर्स्ट एलिमेंट कौन सा, जो प्रिंसिपल डायगोनल है ना, उसको हमें वन वन बनाना होता है। ये प्रिंसिपल डायगोनल ही होता है, इसको हमें क्या बनाना होता है, वन वन। यानी कि सबसे पहले हम इसको क्या बनाएंगे, वन, फिर इसके नीचे ऊपर जितने भी, ऊपर तो कोई एलिमेंट है ही नहीं, इसको जीरो बनाएंगे, इसको जीरो बनाएंगे। फिर नेक्स्ट टारगेट क्या होगा, इसको वन बनाना, क्योंकि प्रिंसिपल डायगोनल हमारा ये है, तो इसके ऊपर भी कंडीशन है और नीचे भी कंडीशन है, तो इसको जीरो बनाना, इसको जीरो बनाना, फिर इसको वन बनाना, इसको जीरो बनाना, इसको जीरो बनाना। ये कंडीशन जब बन के हमारे पास आ जाएगी तो ये एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स बनेगी। तो उसके बाद उसको हम क्या कर देंगे, चेंज कर देंगे, इनवर्स आ जाएगा। ये बात क्लियर हुई। यानी कि हमें पहले किस पे काम करना है, प्रिंसिपल डायगोनल पे। तो यहां से मैं ऑपरेशन लगाता हूं, मेरे को यहाँ वन चाहिए, वन चाहिए तो देखो यहाँ कंडीशन नीचे वन है, तो मैं रो को चेंज कर दूं, R one interchange R two, ठीक है। अगर यहाँ वन नहीं होता तो मैं डिवाइड कर लेता, लेकिन यहाँ वन है तो R one interchange R two करूंगा। जो ऑपरेशन इधर लगा है वही ऑपरेशन इधर लगेगा। तो मैंने क्या किया, आर वन आर टू को चेंज किया तो सिक्स और इलेवन चेंज हो गया। तो उसी तरह से यहाँ ऑपरेशन लगा दूंगा मैं, तो ये ऊपर zero one one zero into A, A साथ में ही रहेगा, ठीक है, यहां तक क्लियर। अब यहां वन आ गया तो क्या बनाना है इसको, जीरो, तो ऑपरेशन क्या लगेगा, आर टू, are to पे ऑपरेशन लगेगा R two minus six R one. सिर्फ और सिर्फ इसको ध्यान रखते हुए आगे क्या है, इलेवन कैसे जीरो बनेगा वो बाद में देखेंगे, लेकिन हमारा टारगेट क्या है, सिर्फ और सिर्फ इसको जीरो बनाना।
अब क्या हो जाएगा, ऑपरेशन लगाएँगे तो कितना बनेगा, तो are to पे लगाया तो आर वन क्या रहेगा, एज it is. छह से गुणा करके इसको करेंगे तो ये जीरो, सिक्स टू जा ट्वेल्व और इसको घटाएँगे तो माइनस वन। तो इसी तरह से यहाँ पे ऑपरेशन लग जाएगा, सिक्स से गुणा करो सिक्स जीरो जीरो, घटाएँगे तो ये तो एज it is, तो ये क्या जाएगा वन का वन, इसको छह से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस सिक्स इंटू ए, ठीक है। अब हमें पता है ये वैल्यू वन होगी, ये जीरो होगी, अब इसको वन बनाना है तो क्या करेंगे, are to, are to को चेंज करेंगे, R two minus one into R two, यानी कि माइनस वन से प्रोडक्ट कर दे किसको, are to से। तो यहाँ से करेंगे तो ये आ गया हमारे पास वन टू, यहाँ से are to को मल्टीप्लाई करेंगे माइनस वन से तो कितना बनेगा हमारे पास जीरो, और ये कितना बन जाएगा हमारे पास वन। इसी तरह से यहाँ से are to को करेंगे तो ये कितना आ जाएगा हमारे पास जीरो वन माइनस वन और ये प्लस का सिक्स, ठीक है। आप सोचोगे कि मैट्रिक्स में ऐसे नहीं होता, ये डिटर्मिनेंट की तरह काम करना है हमें, ठीक है। उसके बाद हमारे पास ये भी वन हो गया, अब इसको जीरो बनाना है, इसको जीरो बनाएँगे तो टू से मल्टीप्लाई करके जीरो बना दो, क्योंकि देखो यहाँ पहले से हमने जीरो बना रखा है तो इसकी इस वैल्यू पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। अब करते हैं आर वन पे, R one, R one minus two R two, यानी कि are to को दो से मल्टीप्लाई करो और घटा दो। तो यहाँ से करेंगे तो हमें पता है ये तो जीरो है, जीरो से मल्टीप्लाई करने से इसमें कोई चेंज नहीं आएगा, एज it is. To से इसको करेंगे और घटाएँगे तो कितना बनेगा जीरो, और ये कितना बनेगा zero one is equal to, यहाँ से टू से मल्टीप्लाई करेंगे कितना बनेगा माइनस टू, और सब्ट्रैक्ट करेंगे तो प्लस का टू बन जाएगा। इसको करेंगे तो कितना मिलेगा ट्वेल्व, और इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो माइनस का इलेवन, और ये माइनस वन और ये सिक्स, ठीक है। और इन टू में ए चल रहा है, साथ में ए चलता रहेगा। अब यहाँ से ध्यान से देखो, ये वापिस क्या बन के आ गया आइडेंटिटी, मैंने इसका रूप वापिस आइडेंटिटी लिखा। ये हमारे पास क्या है हमें नहीं पता, एज it is लिख दिया हमने, माइनस का इलेवन सिक्स इंटू ए। अब क्या करूँगा, पोस्ट मल्टीप्लाई करूँगा मैं, post multiply by A inverse. A inverse को मैं पोस्ट मल्टीप्लाई करता हूँ, पोस्ट मीन्स बाद में, यानी कि I into A inverse is equal to ये मैट्रिक्स एज it is रहेगी हमारी, क्या रहेगी two minus one minus eleven और सिक्स, ठीक है, into A into A inverse. और हमें पता है खुद कोई भी मैट्रिक्स अपने इनवर्स के साथ होती है तो वो क्या बना देती है आइडेंटिटी, क्योंकि ए इंटू ए इनवर्स क्या होता है आई के बराबर होता है। तो ये क्या हो गया आई, और आई से मल्टीप्लाई होने से किसी वैल्यू में कोई चेंजमेंट नहीं होता, तो ये क्या हो गया A inverse. A inverse into this matrix as it is two minus eleven minus one और सिक्स, और यहाँ से क्या आ गया आइडेंटिटी, और आइडेंटिटी से मल्टीप्लाई करने से कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, तो A inverse is equal to कितना मिल जाएगा हमें two minus one और माइनस इलेवन सिक्स, ये हमारा इनवर्स का आंसर आ गया। ठीक है, यानी कि किस तरह से प्रोसीजर करना है ये ध्यान रखना आपको। क्वेश्चन नंबर सेवन, ये हम थ्री क्रॉस थ्री पे लेते हैं एक क्वेश्चन। उसी तरह से हमारा काम क्या रहेगा, ये एक ए मैट्रिक्स है, हमें पता है कैसे ऑपरेशन लगाना है। A is equal to identity of A, ठीक है। A matrix left hand side को तो एज it is लिखते हैं हम, कितना हो जाएगा zero one three one two one two three one, और राइट हैंड साइड में आइडेंटिटी मैट्रिक्स को लिखते हैं तो कितने का लिखा जाएगा ये थ्री क्रॉस थ्री का, ठीक है, जीरो जीरो वन, और इस ए मैट्रिक्स को क्या कर देंगे, एज it is कर देंगे। ठीक है, यहाँ तक कंप्लीट हो गया। अब हमें पता है ऑपरेशन लगाना है, किस पे ऑपरेशन लगाना है, हमें पहला टारगेट क्या है, इस डायगोनल को सोल्व करना है। तो इस डायगोनल पे यहाँ क्या होना चाहिए, वन, लेकिन यहाँ क्या है जीरो, लेकिन हम देखते हैं आर थ्री में are to में क्या है हमारे पास वन है, तो इसको इंटरचेंज कर दें, R one interchange R two, ठीक है, R one interchange R two, R one R two को इंटरचेंज किया तो हमारे पास क्या मिला, इस रो को ऊपर करेंगे तो one two three zero one two three one one, ठीक है। इसी तरह से इधर ऑपरेशन लगेगा तो क्या मिलेगा, zero one zero one zero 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 one और इनटू में ए, ठीक है, यहाँ तक क्लियर। अब यहाँ वन बन गया तो हमें पता है ये दोनों पॉइंट पहले जीरो बनाने हैं, तो ये तो खुद जीरो है, इसको जीरो बनाते हैं तो क्या मिलेगा, R three R three minus three R one, क्योंकि थ्री से मल्टीप्लाई करके सब्ट्रैक्ट कर दूँगा तो आंसर क्या आ जाएगा, जीरो। तो वन टू थ्री तो एज it is और सेकंड रो भी एज it is. अब इसको करेंगे तो थ्री थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे करेंगे सब्ट्रैक्ट तो जीरो, थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे कितना मिलेगा सिक्स, और सिक्स को वन में से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो माइनस का फाइव, और यहाँ नाइन नाइन में से वन सब्ट्रैक्ट जाएगा तो माइनस का एट, कितना मिलेगा माइनस का एट। इसी तरह से यहाँ ऑपरेशन लगाते हैं, यहाँ लगाते हैं पहली row as it is zero one zero, second row as it is, और थर्ड पे करेंगे थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो ही आएगा, थ्री से करेंगे तो माइनस थ्री आ जाएगा, और इससे करेंगे तो वन आ जाएगा, और इन टू में ए। अब टारगेट हमारा क्या रहेगा, इस एलिमेंट को वन बनाना था, ये खुद ही पहले से वन है, तो हम किस पे ऑपरेशन लगाते हैं, इस पे और इस पे। तो कैसे लगेगा, आर वन पे ऑपरेशन लगाते हैं, R one, R one minus two R two, और आर थ्री पे लगाते हैं आर थ्री, आर थ्री पे लगाएँगे आर थ्री प्लस, क्योंकि ये पहले से माइनस का है, फाइव आर टू। ठीक है, यहाँ तक क्लियर। अब हमें पता है यहाँ से हम आगे बढ़ते हैं, दोनों ऑपरेशन लगाते हैं, दोनों ऑपरेशन लगाते हैं तो क्या मिलेगा हमारे पास, यहाँ से तो second row as it is रहेगी, इसको करेंगे तो वन का वन, यहाँ से टू से मल्टीप्लाई करेंगे जीरो, यहाँ से टू से मल्टीप्लाई करेंगे कितना मिलेगा माइनस का वन, यहाँ ये as it is zero one two, और थर्ड पे करेंगे तो इससे करेंगे तो ये जीरो और ये क्या हो जाएगा जीरो, फाइव से करेंगे तो कितना मिलेगा टेन, और क्या करेंगे ऐड करना है, ऐड करना है तो प्लस का टू, ये हमारे पास क्या आ गया आंसर is equal to. यहाँ से भी हमें क्या करना है चेंजमेंट करना है, तो यानी कि सेकेंड रो को टू से मल्टीप्लाई करके सब्ट्रैक्ट करना था तो माइनस का टू, ये क्या रहेगा वन और ये क्या रहेगा जीरो, ये क्या रहेगा वन, ये क्या रहेगा जीरो और जीरो। इसको फाइव से मल्टीप्लाई करके ऐड करना है तो ये क्या आएगा फाइव और ये माइनस का थ्री और ये वन, और इनटू में क्या चलता रहेगा ए। ठीक है, इसके बाद हमारे पास हमें यहाँ वन बन गया, यहाँ जीरो बन गए, यहाँ वन बन गया, ऊपर नीचे जीरो बन गया। अब टारगेट हमारा किस पे रहेगा, इस पे। इसको क्या करना है वन, वन करेंगे तो कैसे करेंगे R three, R three upon one by three, यानी कि one, sorry one by two, one by two से अगर मैं क्या कर दूँगा इसको मल्टीप्लाई कर दूँगा तो आंसर क्या आ जाएगा मेरे पास वन बन जाएगा। तो हम आगे ऑपरेशन को बढ़ाते हैं तो यहाँ से कितना बनेगा वन जीरो माइनस वन और ये जीरो वन टू, और इसको वन बाई टू से डिवाइड करना है तो ये तो क्या रहेगा जीरो ही रहेगा, ये जीरो और ये क्या बन जाएगा वन। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, ये क्या बन जाएगा सेकंड रो फर्स्ट रो क्या रहेगी as it is minus two one zero one zero zero, इसको टू से डिवाइड करेंगे तो कितना मिलेगा five by two minus three by two और ये क्या बन जाएगा वन बाई टू और साथ में इंटू में ए रहेगा। ठीक है, उसके बाद हमारे पास ऑपरेशन क्या लगाना है, इसको तो वन है, ये दो जीरो बनाने हैं ये दोनों, तो ऑपरेशन क्या मिलेगा हमारे पास are to पे लगेगा, are to पे क्या लगेगा R two minus two R three. ठीक है, और आर वन पे क्या लगेगा आर वन प्लस हो जाएगा क्योंकि पहले से क्या है ये माइनस का है तो प्लस आर थ्री. ये ऑपरेशन लग गए हमारे पास। ये ऑपरेशन लगने के बाद हम इसको सोल्व करते हैं, सोल्व करेंगे तो ये ऑपरेशन इधर भी लगेगा इधर भी लगेगा।
तो क्या कह रहा है, किस पे लगेगा, are to पे लगेगा और आर वन पे लगेगा। आर वन पे लगाते हैं, आर वन पे लगाएँगे तो कह रहा है R one minus two R three, तो इसको करेंगे तो ये एज इट इज रहेगा, ये भी एज इट इज रहेगा, और इसको करेंगे तो ये जीरो। इस पे लगाएँगे तो ये कह रहा है ये क्या रहेगा, जीरो, और यहाँ क्या रहेगा, जीरो वन, और यहाँ क्या बन जाएगा, जीरो, और ये क्या होगा, जीरो जीरो वन। ये इधर क्या मिलके आ गई हमारे पास, आइडेंटिटी मैट्रिक्स। क्या आ गई हमारे पास, आइडेंटिटी मैट्रिक्स। अब यहाँ से अगर इसको सोल्व करेंगे हम, तो यहाँ से सोल्व करेंगे तो क्या मिलेगा हमारे पास, यहाँ से इसको सोल्व करेंगे तो ये मिलेगा हमारे पास वन बाई टू, ठीक है, ये मिलेगा माइनस वन बाई टू, और ये मिलेगा हमारे पास वन बाई टू, ठीक है। उसके बाद ये मिलेगा हमारे पास माइनस फोर, क्योंकि आर वन पे और are to पे दोनों पे ऑपरेशन लगने हैं, और ये मिलेगा हमारे पास कितना, थ्री, सोल्व करेंगे तो, और ये करेंगे तो इसको सोल्व करेंगे तो क्या मिलेगा, माइनस वन, ठीक है। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट थर्ड रो तो एज इट इज रहेगी, क्या रहेगी, फाइव बाई टू और माइनस का थ्री बाई टू और वन बाई टू, और साथ में क्या रहेगा, ए मल्टीप्लाई रहेगा, ठीक है। यहाँ तक क्लियर। हमें पता है ये फिर से क्या बन गया, आइडेंटिटी मैट्रिक्स। क्या बन गया ये, आइडेंटिटी मैट्रिक्स। और ये मैट्रिक्स क्या रहेगी, एज इट इज, इनटू में क्या रहेगा, ए। अब क्या करेंगे, पोस्ट मल्टीप्लाई करेंगे। पोस्ट मल्टीप्लाई किससे करेंगे, ए इनवर्स से। तो यहाँ क्या आ जाएगा, ए इनवर्स, यहाँ क्या आ जाएगा, ए इनवर्स, और ये क्या बन जाएगा, आइडेंटिटी। तो इसका अर्थ हुआ यहाँ क्या बचा हमारे पास, ए इनवर्स, और यहाँ पे क्या बचेगा हमारे पास, ये जो मैट्रिक्स है वो हमारा क्या रहेगा, ए इनवर्स का आंसर ही रहेगा। तो इसी तरह से सारे क्वेश्चन हम सेम ऑपरेशन से काम करना है, हम कंप्लीट एक्सरसाइज को कर सकते हैं।